नमस्कार सभी को, Aasha Kiran चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम निष्ठा मॉड्यूल सिक्स buniyadibhashaorsakshrta की quiz सॉल्व करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब की राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देंगे ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। एक सक्रिय शिक्षार्थी कौन है? करेक्ट आंसर है कक्षा की गतिविधियों में भाग ले। नेक्स्ट, एक शिक्षक को बच्चों को पाठ से जोड़ने के लिए चाहिए कि वो उनके दैनिक जीवन से संबंधित परिचित संदर्भों पर बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, sakshrta के आरंभिक वर्षों में बच्चे होते हैं अपने आसपास की दुनिया की खोजबीन करने के इच्छुक। नेक्स्ट, भाषा सीखने में संदर्भ का विशेष महत्व होता है क्योंकि इससे बच्चों को मदद मिलती है किसी शब्द विशेष के अर्थ को समझने में। नेक्स्ट, दिलचस्प घटना यह है कि भाषाएं एक समान तरीके से सीखी जाती हैं। नेक्स्ट, पढ़ना अनिवार्य रूप से डैश की एक प्रक्रिया है। अर्थ निर्माण। पढ़ना अनिवार्य रूप से अर्थ निर्माण की एक प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़ने का अंतिम लक्ष्य है पाठ से अर्थ ग्रहण करना। नेक्स्ट, बच्चे भाषा की बारीकियों को समझते और खोजते हैं जब वे एल एस आर डब्ल्यू सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना गतिविधियों में अधिक से अधिक संलग्न हो। नेक्स्ट, एक कौशल के रूप में पढ़ने के कौशल के लिए आवश्यक है ध्वन्यात्मक श्रवण आधारित जागरूकता, पूर्व ज्ञान और अनुमान लगाना। नेक्स्ट, चित्र पठन में शामिल है मौखिक कौशल और सोचने की क्षमता। नेक्स्ट, भाषा कक्षा में शिक्षक पिक्चर टॉक अर्थात चित्रों के माध्यम से पाठ आधारित चर्चा का प्रयास करता है क्योंकि यह परंपरागत पाठ को पढ़ने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। नेक्स्ट, स्वतंत्र रूप से पढ़ना क्या है? शिक्षक द्वारा प्रदान की जाने वाली न्यूनतम सहायता। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा की कक्षा में ओपन एंडेड मुक्त निर्देश की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका होती है क्योंकि बच्चों को अपने ज्ञान और अनुभव का विस्तार करने का अवसर प्राप्त होता है। नेक्स्ट, साइलेंट पीरियड मूक अवधि क्या है? स्वयं से बातचीत करते हुए सीखने की अवधि। नेक्स्ट, भाषा का संज्ञानात्मक पहलू किस पर केंद्रित है?
मानसिक प्रक्रिया और रणनीतियों पर। नेक्स्ट, पढ़ने के भाषाई पहलू इन कौशलों के विकास में विश्वास रखते हैं। ग्राफोफोनिक जागरूकता, शब्दार्थ, वाक्य रचना और व्यवहारिकता। नेक्स्ट, पढ़ने और लिखने की गतिविधियाँ परस्पर समानांतर होती हैं। नेक्स्ट, मातृभाषा बच्चों को बनने में मदद करती है अलग सोच या विचार रखने में सक्षम। नेक्स्ट, प्रभावी अधिगम के अवसरों के लिए एक शिक्षक को अवश्य प्रदान करना चाहिए बच्चों द्वारा खोजबीन करने की स्वतंत्रता। नेक्स्ट, भाषा कक्षा की प्राथमिकता क्या है? बच्चों के लिए प्रिंट समृद्ध वातावरण बनाना। नेक्स्ट, और इस प्रकार हमने सभी ट्वेंटी क्वेश्चंस के आंसर दे दिए हैं और हमारा स्कोर है ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी। अब हम सेकेंड अटैम्प्ट करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और सब्सक्राइब के राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देंगे। सेकेंड अटैम्प्ट में फर्स्ट क्वेश्चन है, पढ़ना अनिवार्य रूप से एक डैश की एक प्रक्रिया है, अर्थ निर्माण। नेक्स्ट, पढ़ने का अंतिम लक्ष्य है पाठ को पढ़कर अर्थ ग्रहण करना। नेक्स्ट, चित्र पठन में शामिल है मौखिक कौशल और सोचने की क्षमता। नेक्स्ट, एक कौशल के रूप में पढ़ने के कौशल के लिए आवश्यक है ध्वन्यात्मक श्रवण आधारित जागरूकता, पूर्व ज्ञान और अनुमान लगाना। नेक्स्ट, पढ़ने और लिखने की गतिविधियाँ परस्पर समानांतर होती हैं। नेक्स्ट, कक्षा में प्रिंट समृद्ध वातावरण का पर्याय है बाल साहित्य, चार्ट, बच्चों द्वारा किए गए कार्य, कहानियाँ। नेक्स्ट, मातृभाषा है बच्चे द्वारा सीखी जाने वाली पहली भाषा। नेक्स्ट, भाषा दुनिया के बारे में बच्चों की डैश को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, समझ। नेक्स्ट, प्रभावी अधिगम के अवसरों के लिए एक शिक्षक को अवश्य प्रदान करना चाहिए बच्चों द्वारा खोजबीन करने की स्वतंत्रता। नेक्स्ट, भाषा सीखने में संदर्भ का विशेष महत्व होता है क्योंकि इससे बच्चों को मदद मिलती है किसी शब्द विशेष के अर्थ को समझने में। नेक्स्ट, संयुक्त रूप से पढ़ना क्या है?
जब शिक्षक द्वारा सर्वाधिक सहायता दी जाती है। नेक्स्ट, निर्देशित पठन क्या है? जब शिक्षक द्वारा सर्वाधिक निर्देश दिया जाता है। नेक्स्ट, भाषा की कक्षा में ओपन एंडेड मुक्त निर्देश की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका होती है क्योंकि बच्चों को अपने ज्ञान और अनुभव का विस्तार करने का अवसर प्राप्त होता है। नेक्स्ट, बच्चे भाषा की बारीकियों को समझते और खोजते हैं जब वे एल एस आर डब्ल्यू सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना गतिविधियों में अधिक से अधिक संलग्न हों। नेक्स्ट, बाल पत्रिकाएँ बच्चों के लिए संभावनाओं की एक अच्छी स्रोत है उन्हें प्रिंट समृद्ध वातावरण प्रदान करने के लिए। नेक्स्ट, भाषा का संज्ञानात्मक पहलू किस पर केंद्रित है? मानसिक प्रक्रिया और रणनीतियों पर। नेक्स्ट, पढ़ने का अंतिम लक्ष्य है पाठ से अर्थ ग्रहण करना। नेक्स्ट, भाषा कक्षा की प्राथमिकता क्या है? बच्चों के लिए प्रिंट समृद्ध वातावरण बनाना। नेक्स्ट, साक्षरता के आरंभिक वर्षों में बच्चे होते हैं अपने आसपास की दुनिया की खोजबीन करने के इच्छुक। नेक्स्ट, एकाधिक भाषाओं का ज्ञान रखने वाले बहुभाषी बच्चे होते हैं रचनात्मक और गंभीर विचारक। नेक्स्ट, और हमने सेकेंड अटेम्प्ट के भी सभी ट्वेंटी क्वेश्चंस कर लिए हैं और हमारा स्कोर है ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी। अब हम थर्ड अटेम्प्ट करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थर्ड अटेम्प्ट में फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी अधिगम के अवसरों के लिए एक शिक्षक को अवश्य प्रदान करना चाहिए बच्चों द्वारा खोजबीन करने की स्वतंत्रता। नेक्स्ट, एक शिक्षक को भाषा कक्षा में बच्चों को डैश के लिए पर्याप्त अवसर प्रदान करना चाहिए, आत्म अभिव्यक्ति। नेक्स्ट, बच्चे की भाषा न केवल सीखने का माध्यम है बल्कि विचारों की अभिव्यक्ति डैश और नवाचार भी है, रचनात्मकता। नेक्स्ट, पढ़ने का अंतिम लक्ष्य है पाठ से अर्थ ग्रहण करना। नेक्स्ट, सार्थक आधारभूत साक्षरता और संख्यात्मक कौशल प्राप्त करने वाले बच्चे होते हैं, रखते हैं सभी कक्षा में सीखने का उपयुक्त स्तर। नेक्स्ट, एक शिक्षक को अपने छात्रों को ध्वनि विज्ञान का परिचय देना चाहिए जब उस समय जब बच्चे भाषा के यांत्रिक पहलू को सीखने के लिए तैयार हों। नेक्स्ट, पढ़ना अनिवार्य रूप से डैश की एक प्रक्रिया है, अर्थ निर्माण। नेक्स्ट, कक्षा में प्रिंट समृद्ध वातावरण का पर्याय है बाल साहित्य, चार्ट, बच्चों द्वारा किए गए कार्य, कहानियाँ।
नेक्स्ट, एकाधिक भाषाओं का ज्ञान रखने वाले बहुभाषी बच्चे होते हैं रचनात्मक और गंभीर विचारक। नेक्स्ट, संयुक्त रूप से पढ़ना क्या है? जब शिक्षक द्वारा सर्वाधिक सहायता दी जाती है। नेक्स्ट, निर्देशित पठन क्या है? जब शिक्षक द्वारा सर्वाधिक निर्देश दिया जाता है। नेक्स्ट, दिलचस्प घटना यह है कि भाषाएँ डैश तरीके से सीखी जाती हैं, एक सब, एक समान तरीके से सीखी जाती हैं। नेक्स्ट, भाषा की कक्षा में ओपन एंडेड मुक्त निर्देश की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका होती है क्योंकि बच्चों को अपने ज्ञान और अनुभव का विस्तार करने का अवसर प्राप्त होता है। नेक्स्ट, चित्र पठन में शामिल है मौखिक कौशल और सोचने की क्षमता। नेक्स्ट, भाषा सार्थक संदेश देती है यदि वह संदर्भ हो। नेक्स्ट, एक शिक्षक को बच्चों को पाठ से जोड़ने के लिए चाहिए कि वो अब उनके दैनिक जीवन से संबंधित परिचित संदर्भों पर बात करे। नेक्स्ट, एक कौशल के रूप में पढ़ने के कौशल के लिए आवश्यक है ध्वन्यात्मक श्रवण आधारित जागरूकता, पूर्व ज्ञान और अनुमान लगाना। नेक्स्ट, भाषा सीखने में संदर्भ का विशेष महत्व होता है क्योंकि इससे बच्चों को मदद मिलती है किसी शब्द विशेष के अर्थ को समझने में। नेक्स्ट, बच्चों के लिए प्रिंट समृद्ध वातावरण अनिवार्य है क्योंकि ये समझ के साथ पढ़ने के लिए प्रेरित करता है। नेक्स्ट, कक्षा में रखी पठन सामग्री इतनी ऊंचाई पर जहां बच्चे उन्हें छूकर आसानी से पढ़ सकें। नेक्स्ट, और हमने थर्ड अटेम्प्ट के भी सभी ट्वेंटी क्वेश्चंस का आंसर दे दिया है और हमारा स्कोर है ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you to all.